नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे जितने भी पेंशनर्स हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, उनकी पेंशन में नौ गुना तक इजाफा होने जा रहा है। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित न्यूज़ आती है, उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि हमारे जो पेंशनर हैं, उनको सरकार की ओर से क्या तोहफा दिया गया है। नौकरी पेशा लोगों के लिए गुड न्यूज़ आई है। दोस्तों, केंद्र सरकार ने ईपीएफओ की पेंशन स्कीम के सब्सक्राइबर को शानदार तोहफा दिया है। दरअसल इस स्कीम के चलते आपको मिलने वाले हैं मिनिमम पे को अब नौ गुना बढ़ाने की तैयारी कर रही है सरकार और इसको कुछ ऐसे समझाया जा सकता है कि जो ईपीएस जो स्कीम है, उससे जुड़े लोगों को हर महीने एक एक हज़ार रुपये मिल सक, की बजाय नौ नौ हज़ार रुपये मिल सकेंगे। इस साल फरवरी में लिया जा सकता है फैसला। दोस्तों, सूत्रों के अनुसार बताया जा रहा है कि श्रम मंत्रालय इस साल फरवरी में होने वाली बैठक में ये फैसला ले सकती है। इसके अलावा ये जो के अलावा ये कयास लगाया जा रहा है कि इसकी बैठक में नए वेज कोड पर भी फैसला लिया जा सकता है और इसके अलावा ये भी माना जा रहा है कि इस बैठक का मुख्य एजेंडा कर्मचारी पेंशन योजना के तहत मिनिमम पेंशन को बढ़ाया जाना है। दोस्तों, पेंशन भी मिनिमम पेंशन को बढ़ाने की मांग लंबे समय से जो इंतज़ार कर रहे हैं और इस मामले पर कई दो इससे पहले ही हो चुका है। यहाँ तक कि संसद की स्थायी समिति ने भी इस संसद में सुझाव दिया जा चुका है और इसमें मिनिमम पेंशन बढ़ाने का फैसला समिति जो सिफारिश के आधार पर किया जा सकता है। 2021 में ही संसद समिति ने यह सुझाव दिया था कि उस समय समिति का कहना था कि मिनिमम पेंशन की रकम को मौजूदा एक हज़ार से बढ़ाकर तीन हज़ार कर दिया जाना चाहिए। वहीं पेंशन का कहना है कि इसे बढ़ाकर नौ हज़ार किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, अगर ऐसा होता है तो ई पी एस नाइन्टी फाइव से जुड़े पेंशन को सही अर्थों में इसका फ़ायदा मिल सकता है। अंतिम सैलरी से डिसाइड हो मिनिमम पेंशन। केंद्र सरकार को एक सुझाव यह भी दिया जा रहा है कि रिटायर होने से ठीक पहले कर्मचारी को जो अंतिम सैलरी मिली थी, उसके आधार पर मिनिमम पेंशन तय होना चाहिए। अब फरवरी में होने वाले श्रम मंत्रालय की बैठक में इस सुझाव पर भी गौर किया जा सकता है। ये थी दोस्तों आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। तो मिलेंगे ऐसी बड़े अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।